Rabindranath Tagore. एक अद्भुत कहानी पूर्वजों की सांस्कृतिक धरोहर को सम्मान और महत्व देने वाले भारतीय साहित्य के महान कवि, लेखक और समाज सुधारक Rabindranath Tagore की अद्भुत कहानी है। रविंद्रनाथ का जन्म 7 मई 1861 को Bengal के Jorasanko हुआ था। उनके पिता देवेंद्रनाथ टैगोर एक प्रमुख शिक्षाविद थे और माता शारदा देवी एक समर्थ साहित्यिक थीं। उनका परिवार धनी और सांस्कृतिक उत्सवों से भरपूर था। रविंद्रनाथ का बचपन और युवावस्था उनके लेखन कर्म के लिए महत्वपूर्ण था। उन्होंने बंगला और संस्कृत में अपने रचनात्मक उत्पादों के माध्यम से व्याकुलता का अभिव्यक्ति किया। उनका प्रसिद्ध काव्य, नाटक, कथाएं और गीतों में गहरा साहित्यिक संदेश था। रविंद्रनाथ का साहित्य विभिन्न विषयों पर आधारित था, जैसे कि प्रेम, प्राकृतिक सुंदरता, धर्म और मानवता। उनके लेखन स्वतंत्रता के प्रति भी बहुत उत्साही था। उनकी एक प्रमुख रचना Gitanjali एक अनमोल ग्रंथ है जो उनके भावनात्मक विचारों और शांति के संदेश को समाहित करता है। इससे पूरे विश्व में उन्हें नोबेल पुरस्कार की गर्मी मिली। Rabindranath Tagore के समाज सुधारक कार्य का महत्व भी अत्यधिक है। उन्होंने शिक्षा, महिला सशक्तिकरण और ग्रामीण विकास के क्षेत्र में अपने योगदान के माध्यम से समाज को प्रेरित किया। टैगोर के अंतिम वर्षों में उनका उत्साह और उनकी साहित्यिक गतिविधियों में थोड़ा सा कमी आई, लेकिन उनके विचार और विचारधारा ने लोगों को हमेशा प्रेरित किया। Rabindranath Tagore का योगदान भारतीय साहित्य के महान गौरव के रूप में बना रहेगा। उनके अद्भुत साहित्य के माध्यम से वे सदैव हमारे दिलों में जीवित रहेंगे और हमें प्रेरित करते रहेंगे। अंत। Rabindranath Tagore की अद्भुत कहानी का अंत है, लेकिन उनके विचार और उपकार हमेशा हमारे साथ रहेंगे। आशा करते हैं आपको ये कहानी पसंद आई होगी। आगे भी देखते रहने के लिए सब्सक्राइब करें।